Hi everyone, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी MHTCET 2023 के स्ट्रैटेजी के ऊपर कि क्या आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जनवरी से लेकर अगस्त तक आपकी पढ़ाई की क्या प्रिपरेशन होनी चाहिए, ठीक है, कौन कौन से रिसोर्सेज आपको फॉलो करने हैं, कौन से टाइम पे क्या करना है, इस वीडियो में हम, हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही छोटा रखूंगा वीडियो को, प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखना, बीच बीच में स्किप मत करना, ठीक है। और चैनल पे नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि जनवरी से लेकर अगस्त तक आपके एडमिशन होने तक, आपके कॉलेज में एडमिशन होने तक मैं आपके साथ रहूँगा, ठीक है। रेगुलर अपडेट्स आपको प्रोवाइड होंगे, साथ ही साथ MHTCET से रिलेटेड जो भी क्रैश कोर्सेस है, MOCK TEST है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको प्रोवाइड हो जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं। तो देखो यार, अभी आपका जनवरी स्टार्ट होगा, जनवरी में आपको BOARDS के साथ साथ MHTCET को पढ़ना है, ठीक है। फर्स्ट प्रेफरेंस ऑलवेज आपको BOARDS को देना है, क्योंकि कभी भी 50-50 का क्राइटेरिया लागू हो सकता है। 50% आपके मार्क्स बोर्ड से गिने जाएंगे, 50% आपके MHTCET से गिने जाएंगे। तो इसीलिए आपको BOARDS को कभी भी मतलब BOARDS को कभी भी निगलेक्ट नहीं करना है। BOARDS आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 50-50 क्राइटेरिया होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है इस साल, ठीक है। सारे न्यूज़ सोर्सेज से यही पता लग रहा है कि होने की प्रोबेबिलिटी है, लेकिन CET cell से अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं आया है इसके ऊपर। इसके ऊपर मैं डिटेल में आपको एक नेक्स्ट वीडियो आएगा, उसमें मैं आपको मेरिट्स डिमेरिट्स समझाऊंगा कि इसके फायदे क्या है, नुकसान क्या है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए आपको BOARDS पे फोकस करना है, क्योंकि क्राइटेरिया तो मैं डिजाइन नहीं करूंगा, ना कि आप डिजाइन करोगे, वो CET cell की तरफ से आएगा। और अगर क्राइटेरिया आ गया 50-50 का तो आपको वो मुश्किलें खड़ी कर सकता है, ठीक है। तो इसीलिए पहले आपको अभी BOARDS पे फोकस करना है, साइड बाय साइड आपको MHTCET का पढ़ते जाना है। साइड बाय साइड कैसे पढ़ना है, आप जब BOARDS का कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, सपोज आपने हाइड्रोकार्बन पढ़ा BOARDS के लिए, उसके साथ साथ उसके कुछ एमसीक्यूज देख लो, ठीक है। बेसिक लेवल के एमसीक्यूज देखो, अभी इतने हाई फाई एमसीक्यूज मत देखने जाओ, लेकिन एटलीस्ट बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको टॉपिक की होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद हम मार्च, फर्स्ट ऑफ मार्च से हम MOCK TEST स्टार्ट करेंगे MHTCET के। उस MOCK TEST के दौरान ही आपकी प्रिपरेशन हो। MOCK TEST सिर्फ MOCK TEST नहीं रहेंगे, उसके पहले मैं आपको CRASH COURSE करा दूंगा, ठीक है। जो भी आपने दो साल में पढ़ा, दो साल में पूरा का पूरा पढ़ा है, वो हम दो महीने में कवर करेंगे, ठीक है। और उसके साथ साथ आप MOCK TEST देंगे। तो सारी चीज़ें हम पैरेलली स्टार्ट करेंगे मार्च फर्स्ट से, लेकिन तब तक आपको BOARDS के साथ साथ, ठीक है, सिर्फ आपको MHTCET के एमसीक्यूज लगाने हैं। तो बेसिक स्ट्रैटेजी यही होगी कि BOARDS का आप जो भी चैप्टर पढ़ो आप उसके एमसीक्यूज लगा लो, ठीक है। बुक्स कौन सी फॉलो करनी है, बुक्स आप टारगेट फॉलो कर सकते हो, अरिहंत फॉलो कर सकते हो, आप चेतना पब्लिकेशन फॉलो कर सकते हो, ये सारे बेस्ट बुक्स माने जाते हैं MHTCET के, ठीक है। अगर आप कोई और बुक ट्राई कर रहे हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताओ, अगर वो बेस्ट होगा तो मैं आपको ज़रूर उसके ऊपर रिप्लाई करूँगा, ठीक है। पेपर्स की बात हो गई, आपका बुक की बात हो गई, आपकी प्रिपरेशन की बात हो गई। MHTCET के लिए कोई और एक्स्ट्रा क्लासेस लगाने हैं क्या? नहीं, बिल्कुल ज़रूरत नहीं एक्स्ट्रा क्लासेस की, ठीक है। अभी के लिए कोई ज़रूरत नहीं है, जब ज़रूरत पड़ेगी तब मैं आपको रिकॉर्डेड सेशन दे दूंगा, ठीक है। आपको बाहर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सिर्फ एक महीने की देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। प्लीज़ वो मनी सेव करो अपना। क्लासेस लगाने की ज़रूरत नहीं है MHTCET के, सिर्फ अभी BOARDS का पढ़ते जाओ, BOARDS के साथ साथ, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग पढ़ना कोई बड़ी चीज़ नहीं। क्लासेस क्यों लगाते हैं? एक बेटर प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच के लिए लगाते हैं, ठीक है। वो मैं करा दूंगा आपका, उसके लिए आपको अभी से टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। अभी से एक्सटर्नल क्लासेस MHTCET के मत लगाना, क्योंकि BOARDS पे आपका इफेक्ट होगा, और BOARDS पे अगर आपका इफेक्ट हुआ तो आपका ओवरऑल रिजल्ट डाउन हो जाएगा, क्योंकि चलो 50-50 का क्राइटेरिया नहीं भी रहा है, लेकिन 45% आपके पीसीएम ग्रुप में होने चाहिए, पीसीबी ग्रुप में होने चाहिए। वो क्राइटेरिया के लिए भी आपको एक बोर्ड्स की पढ़ाई तो करनी पड़ेगी। नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके बोर्ड्स ही ना पढ़ा जाए आपसे और ना क्या आप डायरेक्ट MHTCET के लिए पढ़ना स्टार्ट कर दो, वो अप्रोच गलत होता है, ठीक है। तो अभी बोर्ड्स के लिए पढ़ो, side by side MHTCET के लिए पढ़ो। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 50-50 क्राइटेरिया के बारे में कि क्या आपके प्रॉफिट्स होते हैं, उसके क्या लॉसेस होते हैं, ठीक है, क्या आपके लिए मेरिट सोर्स साबित हो सकते हैं या डीमेरिट साबित हो सकते हैं, ठीक है। पूरे पॉइंट्स वाइज मैं लिस्ट बना के लाऊंगा, आपके सामने रखूंगा, ठीक है। तो आप वो डिसाइड करोगे कि आपके लिए प्रॉफिटेबल है या लॉस है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें थी। आप सब लोगों के लिए WhatsApp ग्रुप मैंने क्रिएट कर दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, प्लीज़ ज्वाइन कर लो WhatsApp ग्रुप में, वहाँ पे मैं अपडेट्स डालता रहूँगा 2023 बैच के। और इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो कर लेना, वहाँ पे मैं स्टोरीज डाल देता हूँ, कुछ भी छोटी सी अपडेट आई मैं स्टोरी डाल देता हूँ, तो प्लीज़ आप कनेक्टेड रहोगे। मुझे पता है आप इंस्टाग्राम ज़्यादा यूज़ करते हो, WhatsApp ज़्यादा यूज़ करते हो, तो इसीलिए मैंने वहाँ पर प्लेटफॉर्म्स क्रिएट करके रखे हैं। कुछ भी छोटी सी छोटी अपडेट रही वहाँ पे पोस्ट हो जाएगी। स्टूडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़, आप सब लोग फिजिक्स वाला को जानते होंगे, आप सब लोग अलग सर को जानते होंगे, मैं खुद उनसे पढ़ा हूँ, आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो उनसे पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो अगर आप टेंथ बोर्ड्स देना देने वाले हो और साथ ही साथ आपने जेई नीट का अपना सपना लेकर चल रहे होंगे, ठीक है, तो आपके लिए इंडिया का मोस्ट प्रीमियम और अफोर्डेबल प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला आपके लिए टारगेट जेई नीट बैच 2025 लॉन्च कर रहा है, ठीक है। Vidyapeeth में ये बैच लॉन्च होगी। आप में से बहुत सारे बच्चों का अभी सवाल आया होगा कि Vidyapeeth क्या है, ठीक है। अगर मैं Vidyapeeth को एक लाइन में एक्सप्लेन करना चाहूँ तो it is India's first technology revolutionary offline platform, ठीक है, जहाँ पे आपको ऑफलाइन एजुकेशन मिलेगा, ठीक है, क्लासरूम एजुकेशन मिलेगा by top faculties, affordable price में आपको मिलेगा, ठीक है। और सारे क्लासरूम के रिकॉर्डेड सेशंस आपको फिजिक्स वाला के प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, पीडब्ल्यू ऐप पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब आपका कोई चीज़ मिस हो गया तो आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो चीज़ है वो Pathshala. Pathshala क्या है? Pathshala एक ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। वहाँ पे आपकी ई लर्निंग होगी, मतलब ऑनलाइन एजुकेशन के द्वारा ऑफलाइन का आपका हाइब्रिड होगा वो, ठीक है। वहाँ पे आप ई लर्निंग मतलब ऑनलाइन एजुकेशन को ही आप फिजिकल सेंटर में पढ़ोगे, ठीक है, वो एक अलग एक्सपीरियंस आपका रहेगा। वहाँ पे आपको टॉप फैकल्टीज द्वारा ही मिलेगा, ठीक है। और जो पीडब्ल्यू का मेन ए है, एम है कि अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिलेगा, ठीक है। आप ऑनलाइन एजुकेशन को, ई लर्निंग को अगर आप सेंटर्स में पढ़ोगे तो आपके डाउट्स इजीली सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे आपके डाउट सॉल्वर बैठे रहेंगे, ठीक है। तो ये एक बहुत एडिशनल बेनिफिट आपके लिए साबित होगा। देखो यार, पीडब्ल्यू का एम एक ही होता है कि आपको जो एजुकेशन है वो क्वालिटी में मिले, ठीक है, एंजॉयबल एजुकेशन रहे और आपको बहुत अफोर्डेबल प्राइस में वो एजुकेशन आपके लिए अवेलेबल हो। नोट्स, डीपीपीस के साथ साथ आपको वहाँ पे डाउट सॉल्विंग सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। 15 आवर्स का आपको डाउट सॉल्विंग सपोर्ट मिलने वाला है। 8 घंटा आप ऑन ऑफलाइन पूछ लो, 7 घंटा आप ऑनलाइन पीडब्ल्यू साथी के साथ आप पूछ सकते हो आपके सारे डाउट्स। 2 वीक में आपके टेस्ट होंगे, ठीक है, और आपका जो भी एनालिटिक्स होगा कि कौन से टेस्ट में आपको कितना परफॉर्मेंस आपने दिया है वो सारा आपको डैशबोर्ड पे मिलेगा, ठीक है। तो एक ट्रांसपेरेंसी आपके बीच में रहेगी और सिर्फ पढ़ाई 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 नहीं होगी, ठीक है। आपको वेलनेस सेशंस भी दिए जाएंगे, ठीक है, मेंटल वेलनेस सेशन दिया जाएगा आपको, फिजिकल वेलनेस सेशन दिए जाएंगे, तो वो एक कंप्लीट पैकेज आपको मिलने वाला है।
और अगर स्टूडेंट सपोर्ट सिस्टम की बात करूँ तो आपके लिए वहाँ पे काउंसलर्स अवेलेबल है, मेंटर्स अवेलेबल है, ठीक है। मंथली आपको रिपोर्ट आप कर सकते हो, अगर आपको कोई भी चीज़ से रिलेटेड डाउट रहा तो या प्रॉब्लम रहा आपको, तो आप आ, उनके हेल्पलाइन नंबर से रीच आउट कर सकते हो, जो यहाँ पे आपका डिस्प्ले होता हुआ नजर आता होगा। फ्रेंड्स को भी एक अपडेटेड रखेंगे लूप में, तो उनको डेली एसएमएस जाएगा फिर आपके अटेंडेंस का, साथ ही साथ आपको मंथली रिपोर्ट वहाँ पे आपको डिस्प्ले होगा, ठीक है। और रेगुलर पीटीएम्स होंगे, पेरेंट्स टीचर्स मीट, जहाँ पे आप पेरेंट्स टीचर के साथ बच्चे के डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हैं। तो ओवरऑल डेवलपमेंट आपके बच्चे की हो जाएगी, या फिर स्टूडेंट्स अगर देख रहे हैं तो ओवरऑल डेवलपमेंट आपकी हो जाएगी बेटा, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ पढ़ाई के साथ साथ आपकी वेलनेस, ओवरऑल वेलनेस के ऊपर भी ध्यान दिया जाता है, आपके पेरेंट्स को लूप में रखा जाता है, ठीक है। अगर आपको <coughs> इनकी लिंक्स चाहिए होगी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको स्क्रीन पे डिस्प्ले होती हुई दिख रही होंगी। Vidyapeeth की लिंक मैंने डाली है, Pathshala की मैंने लिंक डाली है, इंक्वायरी फॉर्म भी डाला है, इंक्वायरी नंबर डाला है, जो यहाँ पे भी डिस्प्ले होते हुए आपको दिख रहे होंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जल्द से जल्द आपको एक्शन लेना है अभी, और मैं गारंटी देता हूँ अगर अभी आप एक्शन लोगे, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। अगर आप सारी चीज़ें फॉलो करोगे अच्छे से तो आपका सिलेक्शन होना पक्का है। एक, एक, एक कोट है उनका, वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पढ़ लो चाहे कहीं से, सिलेक्शन होगा यहीं से, ठीक है। आप कहीं से भी पढ़ लो लेकिन सिलेक्शन आपका फिजिक्स वाला में ही होना है, ठीक है। तो जल्द से जल्द एक्शन लेनी है आपको। नीचे डिस्क्रिप्शन एक बार चेक करो, सारी लिंक्स मैंने प्रोवाइड कर दी है, ज़रूर एक बार चेकआउट करना। यही सारी चीज़ें थी आज की वीडियो में। अगर वीडियो जेन्युइनली अच्छा लगा हो तो लाइक करो, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी या बाय, टेक केयर, thank you.